आज हम इस वीडियो में करेंगे class eighth Hindi Durva book का पार्ट सात, uth kisan oo कविता का भावार्थ। तो चलिए कविता का भावार्थ देख लें। uth kisan oo uth kisan oo बादल घिर आए हैं, तेरे हरे भरे सावन के साथी ये आए हैं। तो इसका भावार्थ कुछ इस प्रकार होगा। इस कविता में किसान से जग जाने का आवाहन किया गया है कि वो चैतन्य हो जाए। भारत जैसे कृषि प्रधान देश में मानसून का उसकी अर्थव्यवस्था पर बड़ा ही गहरा प्रभाव पड़ता है। हालांकि आजकल खेती के नए-नए तरीके हमारे देश में इस्तेमाल होने लगे हैं, फिर भी बारिश का महत्व पहले की तरह ही है। कवि किसान को उठ जाने को कहता है क्योंकि उसके हरे भरे सावन के साथी बादल घिर घिर कर आए हैं। बादल अपने साथ वर्षा लाएंगे जिससे खेत लहलहाने लगेंगे। आगे है, आसमान भर गया देख तो, इधर देख तो उधर देख तो, नाच रहे हैं उमड़ घुमड़ कर काले बादल तनिक देख तो, तेरे प्राणों में भरने को नए राग लाए हैं। तो इसका अर्थ कुछ इस प्रकार है। इधर उधर जहाँ भी देखो आसमान बादलों से घिरा हुआ है। उमड़ते घुमड़ते काले बादलों की सुंदरता वाकई देखने लायक है। ये किसान के जीवन में नए राग का संचार करने आए हैं। जब मानसून शुरू होता है तो किसान के लिए एक फसल चक्र की अहम शुरुआत होती है, एक खास शुरुआत होती है। उस फसल की सफलता पर उसका पूरा भविष्य दांव पर लगा होता है। यह संदेशा लेकर आई सरस मधुर शीतल पुरवाई, तेरे लिए अकेले तेरे लिए कहाँ से चलकर आई। फिर वे परदेसी पाहुन सुन तेरे घर आए हैं। तो यहाँ पर शीतल यानी ठंडा और पुरवाई यानी हवा, परदेसी पाहुन यानी परदेसी मेहमान। तो इसका अर्थ कुछ इस प्रकार होगा कि ऐसा लगता है कि सरस मधुर और शीतल पुरवैया हवा उस बादल रूपी पाहुन यानी मेहमान का संदेशा लेकर आई है कि वो ये कह रही है कि देखो मैं सिर्फ तुम्हारे लिए कितनी दूर से चलकर आई हूँ। उड़ने वाले काले जलधर नाच नाच कर गरज गरज कर, ओढ़ फुहारों की शीत चादर देख उतरते हैं धरती पर, छिपे खेत में आंख मिचोली सी करते आए हैं। तो आंख मिचोली जो खेल होता है, जो बच्चे खेलते हैं, वैसे ही जो बादल हैं वो खेल खेल रहे हैं। तो यहाँ पर है कि बादल खेतों में आंख मिचोली का खेल खेल रहे हैं। वे नाच नाच कर और गरज गरज कर अपना खेल खेलते हैं। ऐसा लगता है कि बादलों ने फुहारों की सफ़ेद चादर ओढ़ रखी हो।
आगे है, हरा खेत जब लहराएगा, हरी पताका फहराएगा, छिपा हुआ बादल तब उसमें रूप बदलकर मुस्काएगा, तेरे सपनों के ये मीठे गीत आज छाए हैं। तो पताका होता है झंडा और इसका अर्थ है किसान जब अच्छी फसल के सपने देख रहा है, वह देख रहा है कि कैसे उसके हरे खेत लहराएंगे और अपनी हरी पताकाएं फहराएंगे, यानी उसके जो खेत हैं लहलहाएंगे और खेत हरे होते हैं तो यहाँ पर उन्हें हरी पताका कहा गया है। उस समय बादल किस तरह मुस्कुराता हुआ उनको देखेगा और खुश होगा, क्योंकि किसी किसान के लिए अच्छी बारिश से बड़ा वरदान और कुछ नहीं हो सकता। बारिश अच्छी होती है तभी उसकी फसल अच्छी होती है और अच्छी फसल से ही उसके घर में खुशहाली आती है। तो इसीलिए यहाँ पर किसान के लिए बादलों को और बारिश को एक खास महत्व दिया गया है कि उसके लिए जो बारिश है वो किसी वरदान से कम नहीं है। तो ये तो हो गया कविता का अर्थ और इसके प्रश्न उत्तर हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।